ज़ोऊ आता है और शानी को उठाता है। वो देखता है कि शानी सो चुका है। वो उसे अपनी गोदी में उठाता है और लेके जाता है और बिस्तर पे रख देता है। लेकिन जब वो उसे बिस्तर पे रखता है तो जो ज़ोऊ है उसे शर्म आ जाती है, उसका पूरा चेहरा लाल हो जाता है क्योंकि वो तो इससे प्यार करता है ना। फिर वो जल्दी जल्दी अंदर जाता है और वहाँ से एक ब्लैंकेट लेके आता है और वो उस ब्लैंकेट से शाने को ढक देता है सोफे पर। दूसरे दिन सवेरे शाने जो है वो बहुत अच्छे से खाना बनाता है, नाश्ता बनाता है। वो बोलता है कि मैंने देखा कि, कि कुछ पुराना सामान रखा हुआ था किचन में के फ्रिज में, तो वो उसी सामान को यूज़ करके उसके लिए एक अच्छा सा पॉरेज, मिक्स पॉरेज बनाता है। और जो बोलता है कि तुम इसे अपना ही घर समझो करके वो थोड़ा सा पॉरेज लेता है और बताता है कि वो अधिकतर तो बाहर ही खाता है, किचन तो सिर्फ वो बर्तन धोने के लिए थोड़ा बहुत यूज़ कर लेता है। तभी शाने पूछता है कि ज़ो तुमने पिछली बार कपड़े कहाँ से खरीदे थे? या तो ज़ो बताता है कि वो हाथ से बनाया हुआ एक पैजामा था। तो पूछता है वो कि शाने क्या तुम्हें और भी उस तरीके के पैजामे चाहिए क्या? तो शाने बोलता है हाँ मुझे चाहिए उस तरह के और भी पैजामे। और बोलता है कि क्या तुम मुझे ड्रेसअप करने में मेरी हेल्प कर सकते हो क्या? और फिर वो लोग बाहर जाते हैं और पूछता है शाने कि क्या वो अजीब दिख रहा है इस ड्रेस में। तो ज़ोऊ बोलता है कि जो मैं अपनी लॉलिता के कपड़े बनाता हूँ, लॉलिता ड्रेस बनाता हूँ, वो सिर्फ तुम ही पे अच्छी लगती है और किसी पे नहीं अच्छी लगती। तो शाने बोलता है कि सब लोग मुझी को देख रहे हैं, थोड़ा अजीब लग रहा है। तभी एक कपल जा रहा होता है और वो बोलता है कि देखो ये जो ड्रेस है वो कितनी सुंदर लग रही है। और वो शाने से पूछता है कि तुमने ये ड्रेस कहाँ से ली है करके। तो शाने बहुत शान से बताता है कि ये ड्रेस उसके लिए उसके बॉयफ्रेंड ने बनाई है और ये ड्रेस जो है वो बहुत ही यूनिक है दुनिया में। तभी वो जो दूसरा कपल है वो अपनी गर्लफ्रेंड से कहता है यदि तुम चाहो तो मैं तुम्हारे लिए भी ऐसी ड्रेस खरीद सकता हूँ।
तो लड़की बोलती है, उसने देखो अपने बॉयफ्रेंड के लिए खुद ने वो ड्रेस बनाई है, तो क्या तुम खुद नहीं बना सकते मेरे लिए ड्रेस? तो शाने जो है वो जो के कान में बोलता है कि यदि तुम इस तरह की ड्रेस बनाओगे और यदि सेल करोगे तो इससे हमें बहुत ही फ़ायदा होगा। तो जो बोलता है कि जितनी भी लॉलिता ड्रेसेस मैंने बनाई हैं वो मेरी बहुत हार्ड वर्क का नतीजा है और मैं इसे किसी को भी नहीं बेचूंगा। मैं बस खुश हूँ कि तुम ही मेरे ये कपड़े पहनते हो। तो जो दूसरा कपल रहता है उसमें से जो लड़की है वो बोलती है कि देखो तुम सिर्फ पे करना जानते हो लेकिन मेरे लिए कुछ बनाना नहीं जानते हैं। और तो लड़का बोलता है कि मनी एक ऐसी चीज़ है जिसके लिए मुझे हार्ड वर्क करना पड़ता है। तो लड़की बोलती है कि क्या मनी से लेकिन इतनी यूनिक चीज़ें आ सकती हैं क्या? तभी शाने बोलता है, जो देखो उधर देखो, ये देखो लॉलिता वाले कपड़े छोटे बच्चों के लिए भी हैं। क्या तुम्हें लगता है कि जब तुम्हें जब तुम वो छोटी लड़की से मिले थे, जब तुम छोटे थे, उसने भी कुछ इसी तरह की ड्रेस पहनी थी? तब जो बोलता है कि लेकिन उस लड़की के बाल बहुत छोटे थे, लेकिन वो बहुत ही क्यूट थी। तो शाने बोलता है, कभी तुमने सोचा है कि यदि वो लड़की लड़की ना होके लड़का हुई तो? तब जोहो बोलता है कि लेकिन उसने कहा था कि वो एक लड़के से शादी करना चाहती है। तभी शाने बोलता है कि क्या आ, क्या पता वो सिर्फ प्यार करने के लिए उसने ऐसा बोला हो। तो जोहू सोच में पड़ता है और शाने सोचता है ऐसा भी हो सकता है। शाने की शाने अपनी मुट्ठियाँ बांध लेता है और उसे वह सोचता है कि उसे सडनली एक ऐसा रियलाइजेशन हुआ है कि जोहू का पहला प्यार एक लड़की थी और मैं जो हूँ उसे एक लड़के का प्यार देने के लिए कन्वर्ट कर रहा हूँ कि वो लड़के से प्यार करे। तो कोई पूछता है कि शाने, जब तुम एक बच्चे थे, देखो सब जगह तुमने अपना खाना फैला रखा है, देखो तुम्हारी ड्रेस भी गंदी हो गई है। शाने एक जगह पर बैठा होता है और सोच रहा होता है कि यदि जोहू की ऐसी बच्ची होती और उसने ऐसी ड्रेस पहनी होती तो वो कितनी सुंदर दिखती।
और ये भी कितनी एक अजीब बात है कि यदि वो किसी लड़की को पसंद करता तो ये एक नॉर्मली अच्छा भी होता और वो अपनी प्यार को दुनिया के सामने भी लेके आ सकता। और वो एक स्ट्रेट स्ट्रेट मैन है, मैं उसे क्यों उसमें बदलना चाहता हूँ कि वो एक लड़के से प्यार करे। तभी लोगों का झुंड आता है और वो बोलता है कि मैं ना शॉपिंग करते करते थक गया हूँ, क्या तुम दोनों ने भी शॉपिंग कर ली? वो दोनों लड़कियाँ कहती हैं कि डायरेक्टर आप आराम करो, अच्छा अपना ख्याल रखो, थक गए होगे। और जो डायरेक्टर है वो बोलता है कि लड़कियों की शॉपिंग का कभी भी कोई अंत नहीं होता है, मुझे भी कोई प्लेस ढूंढनी चाहिए और थोड़ी देर बैठ जाना चाहिए, आगे का मैं थक गया हूँ। तभी वो देखता है कि वहाँ पर शाने हैं और वो सोचता है कि ऐसा नहीं लगता कि वो क्यूट जो लड़की है लड़कों के लड़कियों के आउटफिट में वो शाने हैं। शाने बैठा बैठा टिश्यू पेपर के साथ खेल रहा होता है और उसके सारे टिश्यू पेपर छूट गए, ख़त्म हो गए होते हैं। और वो सोचता है कि मैं रोना क्यों नहीं रोक पा रहा हूँ, क्योंकि उसे बहुत रोना आ रहा होता है। तभी वो डायरेक्टर आता है, बोलता है लिटिल शाने क्या तुम ठीक हो, और ऐसा कह के उसे एक रुमाल देता है और पूछता है कि तुम क्यों रो रहे हो, तुम यहाँ अकेले क्यों हो, और उसके आंसू पोंछता है। तो शाने जो बोलता है कि आपने किसी गलत पर्सन को देख लिया है, आपको शायद कोई गलतफहमी हुई है, मैं वो नहीं हूँ जो आप सोच रहे हैं। तो वो बोलता है कि तुम तो बॉय और गर्ल ट्विंस हो ना, आइडेंटिकल ट्विंस हो ना तुम्हारी माँ के, तुम दोनों तो एक जैसे ही दिखते हो, डायरेक्टर ये बोलता है। तो शाने बोलते हैं कि हमारे जो जीन्स है वो हमारी माँ की तरह आए हैं, एकदम अच्छे। तो डायरेक्ट पूछता है कि ऐसा क्या हुआ जिसकी वजह से तुम्हें रोना आ गया, क्या ये बहुत ही कोई सैड स्टोरी है जो तुम मुझे नहीं बता सकते? तो शाने बोलता है नहीं, ये एक सैड स्टोरी नहीं है, लेकिन ये एक बहुत ही दिल को गर्म कर देने वाली स्टोरी है। मैं तब भी नहीं रोई रोया था जब मेन कैरेक्टर मर जाता है किसी मूवी में, बट मैं तब रोया जब एक कैरेक्टर किसी का इंतज़ार चुपचाप किए हुए अपनी ज़िंदगी बिता देता है। ज़रूर वो जो कैरेक्टर है वो बहुत ही सिली होगा, उसका कैरेक्टर मतलब वो जो कैरेक्टर वो जा चुका है, लेकिन जो उसका इंतज़ार कर रहा है वो हमेशा उसका इंतज़ार करता रह गया।
तो डायरेक्टर डायरेक्टर बोलता है कि हमेशा एक अच्छा तरीका होता है कि यदि आपका दिल टूट चुका है तो आपको एक नया रिलेशनशिप स्टार्ट करना चाहिए, उससे आपके दिल को सुकून मिलता है। ऐसा नहीं लगता तो कि तुम्हें ऐसा करना चाहिए? तो शाने स्टन रह जाता है और डायरेक्टर बोलता है एक्चुअली तुम शान ली हो, यानी कि डायरेक्टर सोच रहा है कि जो शाने है वो जो शाने की ट्विन बहन है। तभी जोहू आ जाता है और बोलता है डायरेक्टर मैं और शाली जो है वो डेट पे हैं। डायरेक्टर बोलता है जोहू तुम यहाँ क्या कर रहे हो? तो शा, शाने अपने मन में सोचता है कि जोहू ऐसे अचानक आया, इसने तो मुझे डरा दिया अचानक आके, और मुझे लगा था कि वो वाकई में मेरा असली नाम ले लेगा डायरेक्टर के सामने। तो डायरेक्टर बोलता है ओ आई सी, मैं तुम लोगों को डिस्टर्ब नहीं करूँगा, अच्छा मैं आगे चलता हूँ, तुम लोगों को एक अच्छा वीकेंड मुबारक हो। शाने बोलता है कि जोहू तुम आज अच्छे मूड में लग रहे हो, क्या तुम लोलुई के साथ ऑड्स में हो? जोहू बोलता है तुमने मुझे बिना बताए क्यों चले गए थे? तो शाने बोलता है कि मैं तो सिर्फ वॉशरूम में गया था, रेस्ट रूम में, उससे ज़्यादा कुछ नहीं। जोहू बोलता है कि मैंने तुम्हें हर जगह देखा, मेंस टॉयलेट में भी देखा, अब वुमेन्स रेस्ट रूम में भी देखा, लेकिन तुम कहीं भी नहीं थे। तो शाने को थोड़ा गिल्टी महसूस होता है और वो उसे सॉरी बोलता है कि I am sorry. और जो बोलता है शाने, तो शाने बोलता है कि मुझे शालिनी बुलाओ। जो उसके गालों को पकड़ता है और उसे अपनी तरफ देखने के लिए बोलता है। तो शाने को लगता है कि वो जान जाएगा कि वो रो रहा था, तो वो बोलता है अरे तुम क्या कर रहे हो, तुम मेरा मेकअप खराब कर दोगे। जो सोचता है कि उसका मेकअप नहीं था और वो उसको बोलता है कि क्या तुम रो रहे थे? और वो उससे पूछता है कि लाओ ली तुम्हारे पास क्यों आया था, क्या उसने तुम्हें रुलाया? शाना बोलता है नहीं उसने कुछ नहीं किया। तो जोहू बोलता है कि तो फिर तुम क्यों रो रहे थे? तो शाने बोलता है कि क्या हुआ? तो जोहू बोलता है कि शायद तुम्हें लॉलिता के कपड़े नहीं पहनने चाहिए, मुझे अच्छा नहीं लगता जब लोग तुम्हें उस नज़रों से देखते हैं। तो शाने बोलता है कि वो लोग मुझे नहीं शायद इस कपड़े को देख रहे थे जो कि तुमने इतनी सुंदर बनाए हैं। जोहू बोलता है मुझे नहीं पता कि वो लोग क्या सोच रहे थे।
तो शाने बोलता है, शायद वो इस कपड़े को चुराना चाहते हैं और ख़राब कर देना चाहते हैं और अधिकतर लोग ऐसा ही सोचते हैं। और शाने बोलता है कि यदि तुम्हें ऐसा लगता है कि मैं तुम्हारी ड्रेस को गंदा कर दूंगा तो मैं तुम्हें इसे धो के वापस कर दूंगा। जो बोलता है कि मैं अपनी ड्रेस के लिए वरीड नहीं हूँ। तो शाने बोलता है कि तुम फिर किस चीज़ के लिए वरीड हो? जो बोलता है कि यदि ड्रेस ख़राब भी हो गई तो मैं उसे एक नई बना सकता हूँ, पर यदि तुम चले गए तो मैं कहाँ से दूसरा लाऊंगा? क्या होगा उसके बाद? If you are gone, यदि तुम चले गए तो। तो शाने बोलता मैं मरा नहीं हूँ, तो फिर काहे के लिए तुम रो रहे हो? और ऐसा कह के शाने और जो एक दूसरे को गले लगा लेते हैं। शाने पूछता है, जाओ, जब तुम वो लड़की से मिले थे जब तुम छोटे थे, वो मैं ही हूँ और मुझे लड़के पसंद हैं। तो जो बोलते है शाने, तो शाने बोलता है क्या तुम्हें कोई आपत्ति है कि मुझे लड़के पसंद है? तो जो बोलते हैं शाने, चाहे तुम लड़का हो या लड़की, मैं तुम्हें हमेशा पसंद करूँगा, मैं तुम्हारा हमेशा एक अच्छा दोस्त बन के रहूँगा। तो शाने को लगता है कि उसने कहा कि वो एक अच्छा दोस्त बन के रहेगा, एक अच्छा दोस्त बन के रहेगा, और वो अपनी आंखें खोलता है। तो बाद में उसे पता चलता है कि ये सब कुछ सच नहीं था, ये तो सिर्फ एक सपना था। और वो सोच लेता है कि मैं उसे कभी नहीं बताऊंगा इस बारे में कि वो जो छोटा बच्चा उसे उस टाइम पे मिला था एक लड़की के रूप में, वो मैं ही था। रिंग रिंग रिंग, क्लास का टाइम हो गया और तभी उनके डायरेक्टर सीनियर लाउली क्लास में आते हैं और वो शाने को लड़कों के कपड़े में देखते हैं और कहते हैं कि देखो मैं तुम्हें ये एक ड्रेस दिखाना चाहता हूँ, क्या ये खूबसूरत नहीं है? शान, शाने बोलता है क्या तुमने इसे डिज़ाइन किया है? तो डायरेक्टर यानी लाउली बोलता है कि हाँ, ये मैंने करेक्टर कपड़े को डिज़ाइन किया है और ये फीमेल लीड के प्ले के लिए मैंने इस कपड़े को डिज़ाइन किया है। तो शाने बोलता है कि मैं तो लेकिन कभी भी औरतों के कपड़े नहीं पहनेगा, पहनूंगा और ना ही मैं ये रोल कभी फीमेल वाला प्ले करूँगा। इस तो, अ, इसमें कोई भी नेगोशिएशन करने वाली बात नहीं है। और ऐसा करके जो उसकी ड्रेस का कैटलॉग था वो लाउली को शाने वापस कर देता है। तो लाउली बोलते हैं क्या सच में तुम नेगोशिएट नहीं करोगे, क्या सच में तुम इस बारे में नहीं सोचोगे क्या?
तो शाने बोलता है, मैं मैनली हूँ, मैं मैन हूँ, मैं क्यों औरतों के कपड़े पहनूँगा और क्यों ऐसा चाहूँगा कि बाद में फिर लोग मुझे तरह तरह के नाम से बनाएं, फॉर एग्जाम्पल लिटिल प्रिंसेस और ये वो। तो लाउली बोलता है कि मैं भी उन नाम से बड़ा नफरत करता हूँ, मुझे भी ऐसे नाम पसंद नहीं है। तो शाने बोलता है, क्या तुम मार खाना चाहते हो? मैं तुम्हें मारूंगा यदि तुम ऐसी बातें करोगे तो। तो लाउली बोलता है, लेकिन तुम कुछ भी कहो, वो ड्रेस तो मैं तुम्हारे लिए तैयार कर चुका हूँ और मुझे बार बार आदमियों के कपड़ों में बदलना बड़ा ही ट्रबलसम लगता है। लगता है आज सारे जो कॉस्ट्यूम डिपार्टमेंट के लोग हैं वो आज ओवर टाइम वर्क करेंगे। तो शाने बोलता है कि मैंने तुम्हें पहले ही कहा मैं औरतों के कपड़े नहीं पहनूंगा, ये कोई मेरा बिजनेस नहीं है कि मैं औरतों के कपड़े में पहनूं, तुम देख लो तुम क्या करोगे। शाने चुपके से कॉस्ट्यूम रूम में जाता है, वहां देखता है कि वहां पर लोग कपड़े बना रहे होते हैं और डायरेक्टर को पूछता है कि डायरेक्टर आपको नए कपड़े बनाने हैं, कुछ नए फैब्रिक्स चाहिए क्या? और जो उनकी असिस्टेंट रहती है वो बोलती है कि ये तो बड़ी दुख की बात है कि शाने लड़कियों के कपड़े नहीं पहनना चाहता और आदमी के कपड़े पहनना चाहता और हमें अब फिर से आदमी के कपड़े बनाने पड़ेंगे। तो लाउली बोलता है कि ये जो ड्रेस है वो तो ओ मैंने एक्टर के रोल के लिए डिज़ाइन की थी, यदि एक्टर ही ये रोल नहीं खेलेगा तो मैं इस ड्रेस का क्या करूँगा, जाने दो इसको मैं ऐसे ही छोड़ देता हूँ। और वो उसको उस ड्रेस को काटने लगता है। हमें ये ड्रेस नहीं चाहिए अब, क्योंकि हमें एक लड़के का ड्रेस चाहिए। तभी शाने आ जाता है और बोलता है क्या मैं इस ड्रेस को बचा सकता हूँ? तो लवली बोलता है कि यदि तुम इस ड्रेस को फिर से वैसे ही देखना चाहते हो जैसे पहले से थी तो हम इसे रिस्टोर कर सकते हैं, फिक्स कर सकते हैं। तो शाने बोलता है नहीं, तुम्हें इसे फिक्स करने की कोई ज़रूरत नहीं है। मैं ए, तभी जावली आ जाता है और जावली बोलता है कि मैं एक नया सेट मेन क्लॉथिंग का बना ले बनाना चाहता हूँ और मैं इसे अलग ही बना लूँगा। तो शाने को जाओ जो है वो अपने पीछे थोड़ा सा ले लेता है जिससे दूसरे लोग उसको ज़्यादा ना देख पाए।
तो लाउली बोलता है कि लेकिन तुम्हारे क्लोथ्स तो बहुत कॉम्प्लिकेटेड होते हैं और बहुत ज़्यादा टाइम भी नहीं बचा परफॉर्मेंस को, इतनी जल्दी कैसे तैयार होगा, क्या तुम सच में ये अकेले बना लोगे? तो लाउली बोलता है कि शाने तुम वाकई में वेट करना चाहते हो कि जो तुम्हारे लिए कपड़े बनाए और तुम मेरी बनाई हुई ड्रेस पहनना चाहोगे? तो जो बोलता है वो मेरी पहनेगा। शाने भी बोलता है कि मैं उसकी पहनूंगा। पर शाने सोचता है कि ये तुम्हारे लिए डिफिकल्ट होगा ना उन, फिर से उस ड्रेस को बनाना। तो जाओ बोलता है इट्स ओके, कोई प्रॉब्लम नहीं, मैं बना लूँगा। शाने बोलता है कि मैं भी जाओ के बनाए हुए ही कपड़े पहनना चाहता हूँ, पर उन लोगों ने कितनी मेहनत की है, यदि मैं नहीं पहनूंगा तो शायद वो कपड़े बेकार हो जाएंगे। और वो फिर वो लड़की का ड्रेस उठा लेता है और बोलता है कि मैं कभी भी वुमेन्स का क्लोथ नहीं पहनूंगा, और वो भाग जाता है। लाउली हंसने लगता है कि ये मैं जानता था कि वो उस ड्रेस को ख़राब नहीं करना चाहता है। जाने उसे एक तिरछी नज़र से देखता है। एक हफ्ते के बाद, ओ my princess, oh my princess, तुम कितने सुंदर दिख रहे हो। ये प्रिंस का रोल प्ले कर रहे हैं। शाने की गोद में एक दूसरा लड़का है। तुमने अपना प्रीशियस लाइफ मेरे लिए दे दिया, ओ माय प्रिंसेस। ये जो लड़का है दूसरा वो प्रिंसेस टीना का रोल प्ले कर रहा है और प्रिंसेस टीना बोलती है कि तुम डोंट वरी, मैं तुम्हें एवेंजन करूंगा शाने, और टीना को बोलता है और टीना जो है वो मर जाती है। माय प्रिंसेस। तभी जो लड़की असिस्टेंट है बोलती है अरे वाह क्या स्ट्रांग सीन था ये, और अब हमें डे को पैकअप करना चाहिए। तो स्क्रीन राइटर की जो टीम है वो पहले जा सकती है। शाने बोलता है फूली क्या सारे कॉस्ट्यूम रेडी है? तभी वो बताती है कि डेलन ने रोल स्विच कर लिया है शाने के साथ, अब मुझे जो है वो प्रिंसेस की लाइनें याद करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। मेरा वॉइस थोड़ा रफ है लेकिन हम उसे डब कर लेंगे और उसे ठीक कर देंगे। और वो बताती है कि सब कुछ तैयार हो गया है शाने, लेकिन तुम्हारा जो प्रिंस का कॉस्ट्यूम है वो तैयार होने में थोड़ा लेट होगा। शाने बोलता है ओ आई सी। शाने को चिंता हो रही होती है कि ये बहुत ही डिफिकल्ट होगा, वो अपने आप अकेले कर रहा है जो वो कैसे उसकी ड्रेस को इतनी जल्दी तैयार करेगा।
और फिर वो सोचने लगता है कि देखा जाए तो जोऊ ने उसे बिल्कुल भी कांटेक्ट नहीं किया है और काफ़ी दिन हो गए हैं, शायद वो बहुत ही बिज़ी होगा मैन के क्लोथ बनाने में। और मैं कभी कभी जाओ को देखता भी हूँ तो मुझे ऐसा लगता है कि जैसे वो अपसेंट माइंडेड है, उसका ध्यान कहीं और है। तभी जोऊ को कैंटीन में देखते हैं और वो उसे हेलो बोलता है। क्लासरूम की बिल्डिंग में शाने बोलता है जोऊ आज रात, और फिर लेकिन जोऊ कुछ ध्यान नहीं देता और चला जाता है। और तभी वो बोलता है कि तुम ही वो इंसान थे जिसने कहा था कि मैं तुमसे दोस्ती करना चाहता हूँ और अब तुम ऐसे जा रहे हो। और शाने जाता है और जाके वो उसका घर का रूम खोलने लगता है। और जब वो खोलता है तो उसे ऐसा लगता है कि वो दरवाज़ा वापस बंद हो गया और वो वहाँ चिल्लाता है बाहर से कि जाओ ओपन द डोर, दरवाज़ा खोलो, तुम मेरे मुंह पे कैसे दरवाज़ा बंद कर सकते हो। तो जाओ फिर से ओपन करता है और बोलता है वेलकम शाने। और शाने जो है वो जल्दी से जो की एकदम करीब जाता है और बोलता है कि तुम थोड़ा ख़राब से लग रहे हो, क्या हुआ तुम्हें, तुमने लगता है चार तीन चार दिन से नहाया भी नहीं है, तुम्हारे पास से बास आ रही है, क्या कुछ प्रॉब्लम है। शाने को शाने जब ऐसा बोलता है तो जो को लगता है अरे ये क्या हो गया, तो वो बोलता है मैं जल्दी से जाके शावर लेके आता हूँ। और जब शाने अंदर आता है वो देखता है कि सिर्फ कप नूडल के कुछ पैकेट्स पड़े हुए हैं। और जब वो बैठता है तो फटाक से उठ भी जाता है। और जोहू जब नहा के निकलता है तो उससे माफ़ी मांगता है कि तुम्हें मुझे इस हाल में देखना पड़ा, सॉरी। और वो बताता है कि मैंने सारी चीज़ें ऑलमोस्ट तैयार कर ली हैं, मैंने तुम्हारा मेंस क्लोथ बना लिए हैं, आई होप कि तुम्हें मेरे से एम्बेरसमेंट ना हो। तो शाने बोलता है कि मैं सोना चाहता हूँ। और जो बोलता है शाने क्या हुआ, क्या कहते हैं। फिर उसके बाद जो जो है जो साढ़े ग्यारह बज रहा होता है और जो बोलता है यह ऑलमोस्ट हो ही गया, मुझे थोड़ा सा टाइम लगेगा। लेकिन शाने उसे ज़बरदस्ती पुश कर देता है दूसरे रूम में कि वो जाके थोड़ी देर सो सके और बोलता है क्या तुम थोड़ी देर सो नहीं सकते, तुम इस तरह अपने बॉडी को हार्म नहीं कर सकते, तुम्हें सोना ही पड़ेगा। यदि मुझे मुझे लड़कियों के बिकनी भी पहन के यदि रैंप पे चलना पड़े ड्रामा में तो मैं चलूँगा, लेकिन अभी तुम्हें सोने की ज़रूरत है। जोहू एकदम से आंखें फाड़ के देखता है कि ये बिकनी की बात कर रहा है। जोहू करके जोहू फटाक से शाने के कंधे पे गिर जाता है। शाने बताता है जब जोहू सो रहा होता है तो शाने बोलता है कि ऐसा नहीं है कि मैं लड़कियों के क्लोज स्टेज पे नहीं पहन सकता हूँ, तुम क्यों इतनी मेहनत कर रहे हो। तो जाऊ अचानक उठ जाता है, बोलता है उसमें कोई कारण होगा कि तुम सबके सामने लड़कियों की ड्रेस क्यों नहीं पहनना चाहते, राइट।
तो बोलता है, मैं नहीं चाहता कि कोई भी तुम्हारा मास्क जो है दिखावे का उतारेगी, तुम एक लड़के हो लेकिन लड़की का कपड़ा पहनना चाहते हो। और फिर वहाँ से वो एक बॉक्स निकालता है फेस मास्क और ना शाने जो है वो जो के फेशियल पे फेस मास्क लगा देता है और बोलता है, अब जाओ तुम जाके थोड़ी देर सो जाओ और ये जिससे मास्क तुम्हारे आईज के डार्क सर्कल्स को निकाल देगा। और शाने सोचता है कि क्या तुम सच में जानते हो कि मैं अपने चेहरे पे कौन सा मास्क लगा के घूम रहा हूँ? ऐसा कह के वो सोचने लगता है और सोचता है कि ये मास्क सिर्फ तुम ही मेरे चेहरे से उठा सकते हो और उसकी आंखों में आंसू आ जाते हैं। मैं ये अपने आप नहीं कर सकता, वो ऐसा सोचता है। हवा चल रही होती है और जोऊ को शाने आके थोड़ा सा उसके गाल पे पोक करता है तो जोऊ की आंखें खुल जाती है और जो शाने है उसने अपने आप को लड़की के रूप में वापस ड्रेसअप कर लिया होता है और वो जो को बोलता है, अब उठो भी, नाश्ता तैयार हो गया है। तो जो सोचता है कि वो शाने के बारे में ड्रीम देख रहा है। शाने कैसे हो सकता है लड़कियों के कपड़े में, उसने अभी तो कहा था थोड़े दिन पहले कि वो लड़कियों के कपड़े अब नहीं पहनेगा करके। तो शाने उसे बोलता है, जल्दी उठो नहीं तो सारा ब्रेकफास्ट जो है वो ठंडा हो जाएगा और तुम आराम से शांति से कपड़ों को बनाओ और ज़्यादा टेंशन मत लो। और शाने पूछता है कि तुम लंच के लिए क्या खाना चाहते हो? तो जो बोलता है स्ट्रॉबेरी और सोडा। शाने सोचता है स्ट्रॉबेरी और सोडा ये शायद डेजर्ट के साथ अच्छा लगेगा और पफ भी अच्छे लगेंगे। तो जो बोलता है वैसे तो मैं खाने में कुछ भी खा सकता हूँ, तुम्हें कुछ खास चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। और शाने बोलता है कि मैं सोच रहा हूँ कि मैं बाहर से जाके सारा सामान ले आता हूँ। तो जो बोलता है मैं भी तुम्हारे साथ चलता हूँ। तो शाने बोलता है कि तुमने अपने कपड़े बनाने का काम ख़त्म कर लिया? जो बोलता है नहीं। तो फिर तुम्हें जाने की ज़रूरत नहीं है। शाने बाहर निकलता है और रास्ते में चलता हुआ सोचता है कि मैं आज खाने में क्या बनाऊं दिन में। यदि हम स्टिक्स खाएंगे तो उसे शायद बियर के साथ देना अच्छा लगेगा। तभी वो देखता है कि बाहर एक कपल है और वो दोनों बात कर रहे हैं कि वो लड़की बोलती है कि तुम हमेशा बियर ही क्यों पीना चाहते हो, हम जूस क्यों नहीं पी सकते? तो जो लड़का है, दूसरा लड़का बोलता है कि जूस तो है वो ऐसे ही साधारण सा लगता है। तो लड़की बोलती है ठीक है फिर तुम जाके अकेले पी लो, मैं नहीं आऊँगी तुम्हारे साथ, तुम सिर्फ अपने ही बारे में सोचते हैं। तो शाने देखता है कि वो जो दूसरा लड़का है वो कोई और नहीं, उनका जो डायरेक्टर है लाउली वही है। और वो सोचता है कि लाउली को क्या कोई नई लड़की गर्लफ्रेंड मिल गई है क्या।
तो शाने बोलता है कि लाउली, क्या तुम उस लड़की के पीछे नहीं जाओगे? तो लाउली बोलता है, नहीं, कोई फ़र्क नहीं पड़ता, वो अपनी मर्ज़ी से चली गई, मैंने थोड़ी ना कहा था उसे जाने के लिए। और वो लाउली पूछता कि तुम कहाँ जा रहे हो? तो शाने बोलता है कि वह सुपरमार्केट जा रहा है लंच का सामान लेने के लिए। तो लाउली बोलता है, क्या मैं तुम्हारे साथ लंच खा सकता हूँ? शाने फट से बोलता है, नहीं। तो लाउली बोलता है, तुम इतने अजीब सा क्यों बिहेव कर रहे हो? तो शाने जाते बोलता है कि डेट पे अधिकतर यदि कोई डेजर्ट खाते हैं तो ज़्यादा अच्छा होता है, यानी कोई मीठी चीज़ खा सकते हैं तो अच्छा होता है, और कह के गुड बाय कर देता है। और लाउली सोच रहा होता है डेजर्ट्स विद जूस, यानी कोई मीठी चीज़ जूस के साथ। और इसी तरह शाने सोचता है कि स्टीक और बियर दोनों का कॉम्बिनेशन अच्छा लगेगा। इधर पे दूसरी तरफ लाउली सोचता है कि अकेले खाना भी एक बहुत बोरिंग काम है। तभी वो देखता है कि दो लड़कियां आगे से जा रही होती हैं और जो शाने है वो अब घर पहुंच चुका होता है। और शाने की सिस्टर का मैसेज आता है कि आ, भाई मैं सीनियर लाउली का और मेरा सामना एक साथ हो गया था और मैंने आज लड़कियों के कपड़े पहने थे और उसने मुझे लड़कियों के कपड़े में देख लिया। अब शायद उसे पता चल गया होगा कि तुम शाने हो और लड़की बन के घूम रहे हो, क्योंकि उसने मुझे देख लिया और आज मैं भी लड़की के कपड़े में आई थी। तो लाउली को शाने बोलता है कि तुम लाउली को कह देना कि तुमने एक्सीडेंटली मेरे कपड़े पहन लिए और कुछ नहीं, तुम उसके सामने लड़के की तरह बिहेव कर सकते हो और हम इस चीज़ से बच जाएंगे। तो वो बोलता है, बोलती है शालिनी बोलती है कि भाई मैंने लाउली को प्रॉमिस कर दिया है कि हम लोग आज लंच साथ में करेंगे, तुम फट से लड़कियों के कपड़े उतारो और लड़कों के कपड़े पहन के बैठ जाओ। तो उसके बाद फ़ोन के मैसेज ख़त्म हो जाते हैं और शाने को लगता है कि वो पागल हो जाता है जाएगा, और तभी जाहू देख लेता है उसको चिल्लाते हुए। तो फिर थोड़ी देर में जब वो खाना तैयार हो जाता है तो शालिनी आती है और अपने भाई से सॉरी बोलती है। लाउली बोलता है अच्छा तो तुम दोनों डेट कर रहे हो शाने और जाओ। तो शाने सोच रहा होता है कि अब मैं क्या जवाब दूं इस चीज़ का। शालिनी उठती है और बोलती है कि मुझे जाना है, तुम लोग अपना खाना एंजॉय करो। और बोलती है कि ब्रदर मैं बाद में कुछ थोड़े स्नैक्स तुम्हारे लिए भेज दूंगी ऐसे माफ़ी के तौर पे। और शाने सोच रहा होता है कि ये कितना अजीब है।
मैं तब भी जाओ बोलता है कि मैंने शाने को लड़कियों के कपड़े पहनने के लिए बोला था, लेकिन उसका दिल बहुत ही नरम है और वो मुझे ना नहीं कर पाया। और जो शाने है वो अपनी लड़कियों के क्लोथ को अपने रियल नाम के अंडर में नहीं पहनना चाहता, क्योंकि उसे लगता है कि यदि वो रियल नाम से कपड़े पहनेगा तो लोग उसका मजाक उड़ाएंगे और सबको पता चल जाएगा कि वो एक लड़का होकर लड़कियों के कपड़े पहनता है। तो लावली बोलता है कि यदि वो अपनी सिस्टर के नाम पे, ए, सिस्टर के नाम से लड़कियों के कपड़े पहनता है तो किसी को पता नहीं चलता। तो शाने बोलता है कि लेकिन जाओ ने प्रिंस के कपड़े बना लिए हैं और मैं उसकी मेहनत को वेस्ट नहीं जाने दूंगा और मैं इस आइडिया पे बिल्कुल भी नहीं झुकूंगा कि मैं लड़की के कपड़े पहनूं, मैं प्रिंस के ही कपड़े पहनूंगा। तो लावली बोलता है लेकिन तुम चूज कर सकते हो कि तुम लड़की का रोल ना ही प्ले करो, मतलब प्रिंसेस का रोल ना प्ले करो, पर तुमको एक बार तो मुझे लड़कियों के कपड़े में डेट करना पड़ेगा। लावली ऐसा बोलता है। तो शाने बोलता है क्या तुम मजाक कर रहे हो, तो क्या तुम मुझे डरा रहे हो? तो लावली बोलता है लेकिन जब तुम जाओ के बनाए हुए कपड़े पहन सकते हो तो मेरे बनाए हुए कपड़े क्यों नहीं पहन, पहन सकते? या, या तुम ये कहना चाहते हो कि जावली जो है वो स्पेशल है? तो शाने बोलता है हाँ वो स्पेशल है। जाओ बोलता है कि मैं, मेरा और शाने का जो रिश्ता है वो स्पेशल है, इसलिए वो मेरे ही बनाए कपड़े पहनेगा। और तभी शाने फैसला कर लेता है कि अब उसे और किसी से भी कुछ भी छुपाने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ये बहुत ही टायरिंग होता है आइडेंटिटी को बार बार छुपाते रहना। तो वो बोल देता है कि मुझे लड़कियों के कपड़े पहनना पसंद है, मुझे क्रॉस ड्रेस करना अच्छा लगता है और मुझे जाओ जो कपड़े बनाता है वो तो बहुत ही पसंद है। तो लाइली लावली बोलता है कि मुझे तो पहले से ही पता था कि लिटिल शाने को लड़कियों के कपड़े पहनना पसंद है और तुम जो प्रिटेंड कर रहे थे जावली के साथ लड़की बन के घूमने का, वो सिर्फ इसलिए कि किसी को पता ना चले कि तुम जो हो वो लड़के हो। तभी शाने बोलता है कि लेकिन अब मैं और लड़कियों के कपड़े नहीं पहनूंगा, अब मुझे अकेला छोड़ दो लावली। तो लावली जो है वो चौंक जाता है कि अब से तुम क्यों नहीं लड़कियों के कपड़े पहनोगे, और जाओ भी चौंक जाता है। तो वो बोलता है शाने क्या बात है? तो शाने बोलता है कि सॉरी जाओ, अब मैं ये लड़कियों के कपड़े नहीं पहनूंगा, मैं ये लड़कियों के कपड़े पहनते पहनते ये भूल ही गया कि मैं एक लड़का हूँ और मैं तुम लोग सबको किसी ना किसी प्रॉब्लम में घसीटता रहता हूँ।
तो वो बोलता है कि तुम्हें शायद किसी और मॉडल को देखना चाहिए जो तुम्हारे कपड़े पहने। तभी ना जाओ को बहुत धक्का लगता है। उसे लगता है कि शाने ऐसे कैसे बोल सकता है कि उसे किसी और का मॉडल देखना चाहिए, जबकि वो एक मॉडल नहीं, वो तो उसका प्रेमी है करके। और शाने अपने मन में सोच रहा होता है कि मुझे थोड़ा वक्त चाहिए कि मैं काम डाउन हो जाऊं, मैं हमेशा प्यार के बारे में नहीं सोचना चाहता। और वहाँ लाउली सोच रहा होता है कि जाओ के सामने कैसे शाने अपना मुंह बंद कर लेता है। क्या सच में जाओ और शाने एक दूसरे से प्यार करते हैं? फट से शाने उठता है और जाओ की आंखें अपने हाथों से ढक देता है। जाओ पूछता है ये तुम क्या कर रहे हो? तो लाउली पूछता है क्या कर रहे हो? तभी शाने बोलता है लेकिन मैं कुछ कर नहीं सकता, मैंने कुछ गलत कह दिया है। तभी जाओ जो है वो उदास हो गया है। और लाउली सोचता है कि जाओ रो रहा है, क्या सच में जाओ जो है वो इतना अलग है जो इतनी आसानी से रो देता है। तभी बॉयज़ हॉस्टल में लोग बात कर रहे होते हैं कि मेरा, मेरी जर्सी कहाँ है करके। पिगी ली, क्या तुमने मेरी जर्सी देखी है? क्या कहा तुमने? तभी वो कहता है कि शाने शायद आ, वापस आ जाएगा, मैं इस कमरे में नहीं रहना चाहता हूँ। तभी दरवाजे पे नॉक होता है और पिगी को अपना जर्सी मिल जाता है और वो देखता है कि उनके रूम के सामने शालिनी खड़ी हुई है और आधे से अधिक लड़के जो हैं वो देखने लगते हैं और चौंक जाते हैं कि फीमेल शा, शाने, क्या ये फीमेल शाने हैं व्हाट. तो शा, शालिनी बोलती है कि मैं अपने भाई को कुछ देना चाहती थी स्नैक्स, इसलिए मैं यहाँ पर आई हूँ। तो लड़के पूछने लगते हैं क्या तुम शाने की बहन हो? तो लड़की बोलती है हाँ मैं शाने की बहन हूँ और ये मेरे भाई की सीट है करके। और वो इधर उधर आके देखती है और देखती है कि वहाँ पर शाने के कपड़े रखे हुए हैं और सोचती है कि ये सब तो शाने के हैं। और फिर वो अपने ब्रदर के सारे कपड़ों को ले लेती है और वहाँ पर अपने ब्रदर के स्नैक्स को, फेवरेट स्नैक्स को ऐसे ही उलट पुलट के रख देती है। तभी पिगी ली पूछता है क्या तुम इसे टाइडी नहीं करोगी, क्या तुम ऐसे ही इसे फेंक के चले जाओगी? तो शालिनी बोलती है अरे कोई बात नहीं, मेरा भाई आके सब ठीक कर लेगा, और बोलती है कि मुझे जाना और कह के चला जाता है। और पिगी ली सोचता है कि जो शालिनी है वो अपने भाई की तरह बिल्कुल भी नहीं है।
और तभी दूसरा लड़का बोलता है कि तुम कोशिश भी मत करो शालिनी का ध्यान अपनी तरफ लेने की, उसका एक बॉयफ्रेंड है। तो जो दूसरा लड़का है वो सोचने लगता है, पिगीली सोचने लगता है कि यदि ये लड़की नहीं होकर लड़का होता तो ही बहुत अच्छा होता, तभी मैं उससे प्यार कर सकता होता। लाउली बोलता है, जाओ क्या तुम रो रहे हो? शाने फट से जाओ को बचाने की कोशिश करता है और बोलता है नहीं वो क्यों रोएगा, उसकी आंखों में कुछ चला गया है, मैं उसे ले जाता हूँ और उसकी आंखें वॉश कराता हूँ। और लाउली सोचता है क्या सच में जाओ रो नहीं रहा था या उसे वहम हो गया। शाने बोलता है जाओ अब तुम एक बड़े आदमी हो, तुम कैसे ऐसे रो सकते हो इजली। तो जाओ बोलता है कि यदि शाने तुम्हें पसंद नहीं कि मैं रोऊं तो मैं अब कभी नहीं रोऊंगा। शाने बोलता है क्या तुम सच में अपने आंसुओं को होल्ड कर सकते हो और रोगे नहीं? तो जाओ अपने मन में बोलता है कि हाँ मैं नहीं रोऊंगा यदि मैं अपने इमोशंस को कभी सामने नहीं आने दूंगा तो। तो शाने सोचता है कि हाँ ये वाला फीलिंग भी बुरा नहीं है। और जाओ तभी पूछता है कि तुमने कहा कि मैं एक नया मॉडल ढूंढूं, उसका क्या मतलब है? तो शाने बोलता है यदि ऐसे ही चलता लगेगा, चलता रहेगा तो दूसरे लोग क्या सोचेंगे। तो जाओ पूछता है तो तुम क्या सोचते हो, क्या तुम मेरे बनाए हुए लॉलिता क्लोथ्स नहीं पहनना चाहते हो? ऐसा करके जाओ उससे पूछता है। और तभी शाने की दिल की धड़कनें बढ़ जाती हैं, थम थम करके आवाज़ आती है उसके दिल में से। और शाने बोलता है लेकिन लड़कियों के कपड़े पहनना ही मेरा सिर्फ एक मकसद नहीं है। एक लड़का यहाँ पर लड़कियों के कपड़े पहन के आता है और सारी रात रहता है, आजू बाजू के लोगों को गलतफहमी होगी, वो क्या सोचेंगे कि हमारा किस तरह का, का रिलेशनशिप है और मुझे लगेगा कि उन लोगों ने मुझे गलत समझा है। शाने जाओ को समझाने की कोशिश करता है और वो तुरंत ज़ोऊ की तरफ आंख उठा के देखता है और एकदम से चौंक जाता है। और वो बोलता है क्या ज़ोऊ तुम्हें हॉस्पिटल चलने की ज़रूरत है, क्योंकि ज़ोऊ की आंखें बहुत लाल हो जाती हैं। और वो बोलता है नहीं नहीं कोई प्रॉब्लम नहीं है। और शाने ज़ोऊ को बाथरूम में छोड़ के आता है और लावली पूछता है क्या ज़ोऊ ठीक है? तो वो बोलता है हाँ ज़ोऊ ठीक है, उसकी आंखों में ज़रा कचरा चला गया था इसलिए मैं उसको वापस छोड़ के आया हूँ। तभी लावली पूछता है कि जाओ तुम्हारा जो कॉस्ट्यूम तुम बना रहे हो वो कैसा चल रहा है, क्या तुम्हें कोई मेरी मदद की ज़रूरत है?
तो जाओ बोलता है, नहीं, मुझे कोई मदद की ज़रूरत नहीं है। और लाउली सोचता है, क्या उसे कोई मुझसे प्रॉब्लम है जो मुझे इस तरीके से देख रहा है? और बोलता है, ठीक है, यदि जाओ को मेरी ज़रूरत नहीं है तो मैं तुम दोनों की रोमांटिक रिलेशनशिप को डिस्टर्ब नहीं करूँगा और मैं आगे चलता हूँ। तभी शाने बोलता है, तुम्हारा क्या मतलब है रोमांटिक कपल से? वो बस मेरे लिए कपड़े बना रहा है और कुछ नहीं। तभी लाउली बोलता है कि ऐसा लगता नहीं है कि जैसा तुम कह रहे हो, तुम सिर्फ उसी के बारे में केयर करते हो और वो जाओ जो है वो मेरे से बहुत अजीब तरीके से भी पेश आ रहा है। और जाते जाते लाउली बोलता है कि मैं किसी को शाने के प्रॉब्लम के बारे में मैं नहीं बताऊंगा, मुझे किसी से कुछ लेना देना नहीं है। शाने लाउली को thank you बोलता है कि वो उसके बारे में वो किसी को नहीं बताएगा। और जाते जाते लाउली बोलता है कि यदि तुम्हारा माइंड चेंज हो जाए तो तुम आके कभी भी मेरी ड्रेस को ट्राई कर सकते हो। ऐसा कह के लाउली उनके घर से चला जाता है। तभी ज़ोऊ आता है, पूछता है, शाने क्या तुम भी जा रहे हो? शाने बोलता है, हाँ मैं भी जा रहा हूँ। और जोली बोलता है कि ठीक है तुम जाओ, मैं और नहीं रोऊंगा। और तभी शाने बोलता है, लेकिन यदि तुम रोगे तो मैं रुक जाऊंगा। तभी जाओ को लगता है क्या उसने कुछ गलत सुना है। तब शाने बोलता है, अरे मैं सिर्फ मजाक कर रहा था। और ज़ोऊ बोलता है कि यदि तुम्हें कोई प्रॉब्लम नहीं है तो ठीक है फिर। तब शाने बोलता है कि यदि तुम्हें कोई मॉडल चाहिए ललिता ड्रेस के लिए तो मैं उसे ढूंढ सकता हूँ, लेकिन छोड़ो जाने दो, अभी रिहर्सल का टाइम हो रहा है तो हमें क्लब जाना चाहिए। और जाओ बोलता है कि मैं किसी मॉडल के लिए नहीं देख रहा हूँ। तो शाने बोलता है ठीक है, मैं तुम्हारे साथ तुम्हारा घर को ठीक करने के लिए, ठीक व्यवस्थित करने में तुम्हारी मदद कर सकता हूँ। शाने जाते जाते बोलता है कि तुम ठीक से खाना और जल्दी आराम करना, और टेबल पे जो डिशेज बनी हुई हैं वो जली हुई हैं, तुम्हें उन्हें खाने की ज़रूरत नहीं है, और मैं तुम्हारे लिए कोई टेक अवे ऑर्डर कर दूंगा, इसलिए तुम उसे बाद में कर लेना। जो बोलता है नहीं, मैं वो सारे डिशेज जो जले हुए हैं वो ही मैं खा लूँगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है मुझे, उन्हें खाने में कोई प्रॉब्लम नहीं होगी और उन्हें वेस्ट भी नहीं करना चाहिए। तभी शाह ने दरवाज़ा जोर से बंद कर देता है और जो डर जाता है और बोलता है मैंने कहा तुम उन्हें नहीं खाओगे, और बोलता है कि तुमने मुझे कोई दूसरी चॉइस नहीं छोड़ी, अब मुझे यहाँ रहना पड़ेगा और डिशेस को क्लीन करना पड़ेगा। और लाउली जब बाहर निकलता है वो सोचता है कि हम सभी कहीं ना कहीं किसी ना किसी रिलेशनशिप में हैं, पर इन दोनों का रिलेशनशिप इतना इंटरेस्टिंग क्यों है।
और सोचता है कि मुझे भी एक बॉयफ्रेंड ढूंढना चाहिए किसी गर्लफ्रेंड की जगह में। इतना सब कुछ होने के बाद शाने जो है वो अपने बॉयज़ हॉस्टल में लौट जाता है। लेकिन जब वो बॉयज़ हॉस्टल में लौटता है तो वो काफ़ी दुखी होता है और सोचता है कि बॉयज़ हॉस्टल में रहना भी कोई आसान काम नहीं है। ये कितना मैसी है, यहाँ कितना गंदा करके लगते हैं लड़के। एक भी आदमी अपने रूम को साफ़ नहीं करता है। और ऐसा सोचते हुए वो अंदर आता है और सोचता है कि शायद उसे भी किसी से प्यार नहीं करना चाहिए, क्योंकि यदि वो कोई किसी से प्यार करेगा तो वो शायद इन दी एंड में हर्ट ही होगा। वो बिना प्यार के भी रह सकता है। तभी उसका दोस्त वहाँ आता है, डायुन, और कहता है, शाने फाइनली तुम आ गए। और वो डाने जो है वो बहुत ही खुश होता है शाने को देख के। कहता है कि मैंने तुम्हें कितने लंबे से समय से नहीं देखा, तुम कहाँ चले गए थे? शाने बोलता है, अरे तुम जाके शावर लो, तुम बहुत ही स्वेट हो रहे हो और तुम्हारे पास से बाहर आ रही है। तभी डाऊ बोलता है कि मैं बास्केटबॉल खेलने गया था, वहाँ से आया तो मेरे कपड़े जो है वो पसीने में भीग गए, इसलिए मेरे पास से बाहर बास आ रही है। शाने देखता है कि डाऊ ने अपने कपड़े उतारे हैं और उसके शोल्डर पे कुछ लगा हुआ है। डाऊ बोलता है, चिंता की कोई बात नहीं, ये कुछ ज़्यादा दुख नहीं रहा है, ये सिर्फ एक ब्रूज है, खेलते वक्त मुझे थोड़ी चोट लग गई थी। पर शाने बोलता है, तुम एक बहुत अच्छे मसल वाले आदमी हो, लेकिन फिर भी पेन तो तुम्हें थोड़ा बहुत हो ही रहा होगा। एक काम करो, तुम जाके नहा लो, मैं तुम्हें कोई दवाई लगा देता हूँ जिससे तुम्हारे जो सूजन है वो ख़त्म हो जाएगी। यही कहते हुए डाऊ जो है वो नहाने चला जाता है और शाने जो है वो कमरा क्लीन करने लगता है। डाऊ जाते जाते अपना सिर उस पे मार देता है दरवाजे पे। तभी शाने पूछता है क्या हुआ? डाऊ बोलता है कुछ नहीं, बस ऐसे ही मैं टकरा गया। दूसरी तरफ जाऊ जो है वो प्रिंस का कॉस्ट्यूम जो है वो बना चुका होता है और वो उसे देख रहा होता है और सोच रहा होता है कि ये जो झालर है इसे मैं डायरेक्ट अटैच करूँगा गर्दन पे तो क्या ये अच्छी लगेगी या बुरी लगेगी। वो इसी चीज़ को कंफर्म करता रहता है और सोचता है कि मुझे शायद एक ऑल्टरनेट में भी एक ड्रेस बना लेनी चाहिए जो कि मैं उसे घर पे रख दूंगा। तभी वो देखता है कि उसका भाई आ गया है, जाऊ का भाई आता है और वो दोनों बहुत दिनों से मिले नहीं होते हैं। तो जाऊ का भाई अपने साथ वाइन्स भी लेके आया होता है और बोलता है कि ये किसी कॉलेज के स्टूडेंट ने मुझे दिए थे, चलो इसे ट्राई करते हैं कि इनका टेस्ट कैसा है। तो जो बोलता है क्या तुम खुद भी तो कॉलेज स्टूडेंट हो? तो बोलता है कि दूसरे लोगों को लगता है कि मेरा प्रेफरेंस अलग होगा, इसलिए उन्होंने मुझे कुछ डिफरेंट तरह के वाइन्स भेजे हैं, चलो ट्राई करते हैं। तभी जाओ बोलता है क्या तुम्हें डैड ने घर की कोई चाबियां दी है? तो जाओ का भाई बोलता है हाँ मैंने वो चाबियों को खरीद लिया है। तो जाओ बोलता है तुमने खरीद लिया है, तुमने क्यों खरीद लिया है? तो जाओ का भाई बताता है कि डैड जो है वो एक बड़ा लैंड खरीदना चाहते हैं जिस पे वो एक विला बनाना चाहते हैं दो हाउस का। तो वो अपना पुराना घर बेच रहे हैं, वो चाहते हैं कि हम लोग सब एक जगह पे रहें और इसीलिए वो विला बना रहे हैं। उनका कहना है कि हम सब लोग बाद में एक जगह पे रह सकेंगे आराम से। तभी जाओ बोलते लेकिन मुझे ये पसंद नहीं है। तभी जाओ का भाई बोलता है क्या तुम्हें कोई इंसान पसंद है जिसे तुम प्यार करते हो? जाओ चौंक जाता है, बोलता है क्या? और तभी जाओ का भाई बोलता है क्या तुम्हें कोई लड़का पसंद है? तो जाओ बोलता है हाँ तुम्हें कैसे पता भाई? मैंने पहली बार देखा कि तुमने किसी लड़के का क्लॉथ बनाया, इसलिए मुझे लगा कि तुम्हें कोई लड़का पसंद है और मैंने ये गेस राइट किया। तभी जाओ बोलता है भाई मुझे लग तुम्हें नहीं लगता कि मैं बीमार हूँ? तभी जाओ का भाई बोलता है कि क्या प्रॉब्लम है? तो जाओ बोलता है कुछ नहीं, कुछ नहीं। और जाओ बोलता है कि जब भी मैं उसे देखता हूँ मेरे मन में कुछ गुदगुदी सी महसूस होती है और मैं उसके साथ बहुत कुछ करना चाहता हूँ। मैं उसको कहीं छुपा देना चाहता हूँ कि बस मैं ही उसे देख सकूँ और मैं उसे हर तरह के कपड़ों में देखना चाहता हूँ। तभी जाओ बोलता है कि शायद अपने मन में सोचता है कि शायद मैंने अपने भाई को ये सब कह के डरा दिया है। तो जाओ का भाई बोलता है कि ठीक है तो तुम ये उसे मत बताओ, नहीं तो शायद वो भी डर जाएगा। जाओ बोलता है लेकिन मैं उसे बताना चाहता हूँ, लेकिन मेरी हिम्मत नहीं होती कि मैं उसे बताऊँ कि मैं उससे प्यार करता हूँ। मुझे हमेशा ऐसा उसके सामने रहना पड़ता है जैसे कुछ कोई बात ही नहीं हुई। क्या ब्रदर तुम यहाँ मेरा और मेरे बॉयफ्रेंड का ब्रेकअप कराने के लिए आए हो? हम लोग तो साथ भी नहीं हैं, तुम हमारा ब्रेकअप क्या कराना चाहते हो? तो राहु का भाई बोलता है अरे मैं ब्रेकअप नहीं कराने आया हूँ, तुम्हें उदास होने की जरूरत नहीं है, मेरे सारे गुड ब्लेसिंग्स तुम्हारे साथ हैं। और अपने मन में सोचता है कि शायद मुझे जाऊ को इतने सारे वाइन्स नहीं पिलाने चाहिए थे क्योंकि वो भावुक हो गया है। और दूसरी तरफ शाने जो है वो अंडे उबाल रहा होता है। उसका कहना है कि जब अंडे गर्म होते हैं और उसे यदि किसी भी चोट लगी हुई जगह पे रगड़ा जाता है तो उससे स्वेलिंग ख़त्म हो जाती है। तभी डाउ पूछता है कि शाने तुम्हें क्या लगता है मेरा फिगर कैसा है, क्या मेरे मसल्स अच्छे हैं, क्या मैं अच्छा दिखता हूँ, क्या लड़कियाँ मुझे पसंद करेंगी, क्या मैं लड़कियों के लिए अट्रैक्टिव हूँ? और पूछता है, तभी शाने पूछता है क्या तुम तुम्हें कोई पसंद है? तो डाऊ बोलता है नहीं मैं तो सिर्फ पूछ रहा था। शाने बोलता है कि शायद लड़कियों को तुम्हारी तरह सनशाइन की तरह जो हंसमुख लड़का है वो ही पसंद होता हो। तुम्हारे मसल्स भी बहुत टाइट हैं और अच्छे हैं, परफेक्ट हैं, कोई भी लड़की तुम्हें देख के तुम्हें पसंद कर लेगी। तो डाऊ बोलता है क्या तुम सच में ऐसा सोचते हैं?
तो शाने बोलता है, लेकिन मैं लड़की नहीं हूँ तो मुझे ठीक से पता नहीं है, लेकिन तुम्हें कहीं ना कहीं कोई ना कोई लड़की तो पसंद करेगी। तभी दो लोग, दो लड़के और आते हैं उनके रूम में और बोलते हैं कि मैं कैंटीन के खाने से खा खा के थक गया हूँ, हमें कुछ बाहर खाना चाहिए, एक जैसा खाना खा के मैं बोर हो गया है। तभी Bai Hao and Zhao Li are back. Shane देखता है कि बाई हानो और जाओली जो है वो वापस आ गए हैं। हम्म। और वो दोनों बोलते हैं कि हाँ हमें शाने को भी देख के खुशी हुई, जब भी शाने आता है सारी चीज़ें बदलती जाती है, तुम वाकई में भरोसेमंद हो। पता नहीं इस डॉर्मेट्री का क्या होगा यदि तुम नहीं होते शाने तो। देखो सारी चीज़ें कितनी व्यवस्थित लग रही है। तभी शाने गरम अंडों को रखता है और बोलता है कि ये जो अंडे हैं वो ठंडे हो गए, अब चाहो तो तुम इसे खा सकते हो। तभी हम्म, दूसरा लड़का पूछता है कि शाने क्या तुमने खाना खाया? शाने ने कहा नहीं मैंने अभी नहीं खाया है, चलो कहीं बाहर चलते हो खाना खाते हैं, आज मेरी तरफ से ट्रीट। शाने बोलता नहीं मैं नहीं जा रहा हूँ, माउजी पीगी ली अगली बार जाएंगे, ये लोग अपना कमरा खुद साफ कर लेंगे, तुम्हें करने की ज़रूरत नहीं है, चलो चलो चलते हैं बाहर जाके खरीद खाना खाते हैं। शाने बोलता है नहीं मुझे कैंटीन में नहीं खाना है। तो उसका दोस्त बोलता है कि हम कैंटीन में नहीं जा रहे हैं, हम कहीं बाहर जाते हैं, चलो आज मैं तुम्हें ट्रीट देता हूँ, मेरी लॉटरी लगी है। ऐसा कह के वो सारे लड़के बाहर जाते हैं। तभी शाने सोचता है कि कहीं पे भी फ्री में खाना नहीं मिलता और उसका दोस्त बोलता है कि मैं सच में तुम्हें खाना ट्रीट करना चाहता हूँ आज, क्योंकि मेरे मंथली पैसे आए हैं। तो शाने बोलता है तो तुम्हें ये बात पहले कहनी चाहिए थी, मुझे लगा कि तुम्हें शायद मेरी सिस्टर पे क्रश है और तुम मेरी सिस्टर को पटाना चाहते हो, इसीलिए तुम मुझे ट्रीट देना चाहते हो। तो उसका दोस्त पूछता है क्या तुम्हें शाने खुशी होगी यदि मैं किसी को डेट करूँगा? तो शाने बोलता है मुझे नहीं पता कि मुझे खुशी होगी कि नहीं, क्या तुम मेरे सामने लवी टवी एक्ट कर रहे हो? तो लड़का बोलता है लेकिन मैं भी किसी को डेट करना चाहता हूँ। शाने बोलता है हाँ मैं भी किसी को करना चाहता हूँ डेट, लेकिन जिसे मैं डेट करना चाहता हूँ उसके तो आंखों में सिर्फ सिर्फ ललिता के क्लोथ्स ही हैं, उसके अलावा कुछ नहीं है, और शायद वो उसके अलावा कुछ और सोचता भी नहीं है। तभी वो पूछता है शाने क्या हम इस बार के अंदर चलें? तो शाने बोलता है लेकिन ऐसा लगता है कि ये बार बहुत ही महंगा होगा और यहाँ पर खाने में बहुत पैसे लगेंगे, हमें इतने पैसे वेस्ट नहीं करने चाहिए। शाने जो है वो जाऊ के भाई के बार में आता है अपने दोस्त के साथ। जाऊ का भाई पूछता है कि मैं तुम्हारी कैसे मदद कर सकता हूँ? तभी शा, शा, शायन का दोस्त बोलता है कि हम फूड ऑर्डर करना चाहते हैं, वो भी वेस्टर्न फूड।
तो जाओ का भाई बोलता है, क्या तुम कॉलेज के स्टूडेंट हो? वो बोलता है हाँ हम कॉलेज के स्टूडेंट हैं, लेकिन हम बार में आ सकते हैं, हमें बार में आने की अनुमति है। तो जाओ का भाई बोलता है, ठीक है, तुम लोगों को जो अल्कोहल है वो थोड़ा लो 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 रेट का अल्कोहल मिलेगा, क्योंकि तुम लोग अभी भी कॉलेज में हो, फुल्ली एडल्ट नहीं हो, इसलिए तुम हाई का अल्कोहल नहीं पी सकते हो। तो शाने बोलता है कि लेकिन यहाँ खाना बहुत महंगा है, हमें चलना चाहिए डायू, हमें यहाँ से चलना चाहिए, यहाँ पर कोई सीट भी नहीं है। ऐसा कह के वो डाऊ को अपने साथ बाहर ले जाता है। किसी भी तरह उसको बाहर ले जाता है, क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा एक्सपेंसिव रेस्टोरेंट है। और जाओ का भाई सोच रहा होता है कि काश शाने का और जाओ का एक दूसरे से प्यार हुआ होता, कितना अच्छा होता, दोनों कितना मुस्कुराते। तभी वहाँ पर दूसरा लड़का आता है जो लाउली है। वो पूछता है बार टेंडर से, यानी कि जाऊ के भाई से, कि तुम क्या देख रहे हो? तो वो लड़का बोलता है कि मैं कपल्स को देख रहा हूँ, और बोलता है कि दूसरों का प्यार कितना इंटरेस्टिंग होता है। जाओ का भाई बोलता है तुमने बहुत ज़्यादा पी ली है। लाउली बोलता है मैंने ज़्यादा नहीं पीती पी है, क्या तुम मुझे और पिला सकते हो जिससे मैं पूरा का पूरा नशे में धुत हो जाऊं? जाओ का भाई बोलता है कि तुम पहले ही बहुत पी चुके हो, सर उठो। तभी शाने का दोस्त बोलता है कि मैंने कभी भी अच्छा खाना और शराब एक साथ नहीं पिए है, हम चलो चलते हैं और जाके मोमोज खाते हैं। शाने बोलता है कि कैजुअल मील्स जो होता है वो बहुत अच्छा होता है, चीप भी होता है और बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में होता है। जब मेरे पास पैसे नहीं होते तो मैं मोमोज ही खाता हूँ। डाऊ बोलता है कि शाओ शाने, तुम मुझे क्या मेरा मंथली अलाउंस को जो है वो चलाने में, मेरा बजट बनाने में मदद करोगे क्या? तो शाने बोलता है नहीं, ये मैं नहीं कर सकता, मैं जल्दी से कंफ्यूज हो जाता हूँ फिगर्स के साथ, ये मेरे लिए बहुत प्रॉब्लमेटिक है। और तभी लड़का बोलता है ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। शाने बोलता है क्या तुम्हें अपने आप पे कॉन्फिडेंस नहीं है, क्या तुम्हें लगता है कि तुम अपना सारा पैसा खर्च कर दोगे? तो लड़का बोलता है, उसका दोस्त डाओ बोलता है कि हाँ, जब भी मैं पैसे देखता हूँ तो मेरा मन बहुत सारी चीज़ें खरीदने का करता है और मैं अपने पैसे ऐसे ही वेस्ट कर देता हूँ। तभी डाओ के फ़ोन पे एक बेल बजती है, रिंग रिंग, और वो बोलता है कि तुम्हारे लिए कॉल है, जाओ का फ़ोन आया है। तो शाने फ़ोन उठाता है और बोलता है, पूछता है क्या कपड़े तैयार हो गए हैं? तो वो बोलता है हाँ ठीक है, कपड़े तैयार हो गए हैं, लेकिन मैं अभी खाना खा रहा हूँ, अभी मैं नहीं आ सकता हूँ, मैं डिनर करने के बाद आऊँगा।
और शाने अपने दोस्त डो को बोलता है कि मुझे कुछ काम है, मैं आज डॉर्मेट्री में वापस नहीं जा सकता तो तुम्हें अकेले ही जाना पड़ेगा। तो डो पूछता है क्या तुम आज रात को हमारे साथ नहीं सोगे? वो बोलता है नहीं, मैं वापस आ जाऊंगा जब सब सही, चीज़ें सही हो जाएगी। और डाओ बोलते हैं ठीक है फिर तुम जल्दी से खाओ और अपने जाके देखो तुम्हारा काम क्या है, तुम उसको अपने काम को करो। शाने जब पहुंचता है तो जाओ बहुत एक्साइटेड रहता है। वो उसे वो ड्रेस दिखाता है जो उसने प्रिंस की कॉस्ट्यूम को तैयार किया और पूछता है देखो ये कैसी है, क्या ये तुम्हें सुंदर लग रही है? और जाओ बोलता है कि ये तुम्हें कल पहननी पड़ेगी रिहर्सल के टाइम पे, इसलिए तुम इसे देख लो, यदि इसमें कोई प्रॉब्लम है तो मैं इसे फिक्स कर देता हूँ। शाने बोलता है कि नहीं कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, ये बिल्कुल मेरे पे फिट होगी। और वो उसके हाथ से वो ड्रेस ले लेता है। जाओ बोलता है रुको मैं तुम्हें मदद करता हूँ पहनाने में। शाने बोलते हैं नहीं नहीं मैं खुद ही कर लूँगा, मैं कोई कैटवॉक थोड़ी ना कर रहा हूँ, मैं खुद ही पहन सकता हूँ। तो जो बोलता है लेकिन ये ईजिली सले पड़ जाएगी इसमें, तो मैं तुम्हें मदद करता हूँ। तो जाओ जाओ जब ऐसी एडवाइस देता है तो शाने शर्मा हो जाता है और तेज़ी से भाग के दरवाज़ा बंद कर देता है और बोलता है मैं उससे सले नहीं पड़ने दूंगा। और जाओ को भी शर्म आ जाती है, वो अपनी आंखों पे हाथ रख लेता है और सोचता है कि मैंने उसे डरा दिया, मुझे और पेशेंस की ज़रूरत है, मुझे और पेशेंस के साथ काम लेना चाहिए। शाना जब दूसरे कमरे में जाता है तो वो बहुत नर्वस हो जाता है क्योंकि उसके हाथ को जाओ ने पकड़ा होता है। उसे ऐसा लगता है कि अभी भी जाओ ने उसके हाथों को पकड़ा हुआ है और उसकी स्किन जो है उसे सेंसिटिव सी महसूस होती है। उसे लगता है कि कुछ रॉन्ग है, जैसे ही वो उसे छूता है उसको कुछ होने लगता है, उसका दिल बहुत धड़कने लगता है। और उधर पे जाओ जो है वो इंतज़ार कर रहा होता है और तभी शाना निकलता बोलता है मैंने कपड़े पहन लिए बट मुझे इसका कोई एक्सपीरियंस नहीं है। जाओ करके वो जाओ की चिन ऊपर करता दिखाता है और पूछता है तुम इतनी देर से क्या सपने देख रहे हो, देखो मुझे मैं कैसा लग रहा हूँ। जाओ की आंखें खुली की खुली रहती है और वो बोलता है बहुत सुंदर लग रहे हो तुमने, बहुत शाने बोलता है तुमने बहुत सुंदर तरीके से बनाया है। और जाओ बोलता है कि कुछ नहीं मैं कुछ सोच रहा था, फूली ने मुझे मैसेज भेजा है और उसने कहा है कि उसके शायन के पार्टनर का लेग टूट गया है तो मैं उसकी रोल को निभा सकता हूँ क्या, तो मैंने उसका रोल निभाने के लिए हाँ कह दिया है। तो शाने बोलता है इसका मतलब कि मैं प्रिंस और तुम प्रिंसेस, तो बोलता है हाँ यही उसने कहा है। और शाने बोलता है लेकिन तुम कैसे प्रिंसेस का रोल एक्ट कर सकते हो, तुम उसकी जगह पे नहीं हो, तुम्हें तो लाइनें भी याद नहीं है। और तभी जाऊ और शाने एक दूसरे के एकदम करीब आ जाते हैं। आ, और जाऊ बोलता है तुम चाहते हो मैं प्रिंसेस का रोल करूं या नहीं, ये तुम मुझे बताओ।